असलाम लेकुम आज के सेशन के अंदर हम लोग एड़ अकाउंट सस्पेंशन को डिसकस करेंगे यह सेशन बहुत इंपोर्टेंट है उन लोगों के लिए कि जो फेस्बुक के उपर एड़ चला रहे हैं और आज ही के सेशन के अंदर भी देखेंगे कि अगर एड़ हमारा सुस्पेंड हो जाता है बहुत सारे स्टूडन से सवाल पूछे होते हैं कि हमजभाई हम डॉप शिपंग कर रहे थे कि एसवाब ना है ऐसा नहीं है बहुत सारे रीजन हो सकते हैं जिसके विए से आपके एड़ अकाउंट सस्पेंड हो एक एक करके अभी हम उसको द आप टेको्फी लिख रहे हैं और एड कॉपी के अंदर आपने घल्स ग्रैमर का स्तमाल है यह ऐड़ पॉलिसी वाइलेशन नाइंटीन परसंट लोगों यह बात पता ही नहीं होगी यह अप पॉलिसी वाइलेशन के अंदर आता है तो यह अब सॉचते हैं कि यार हमने ऐसा क्या किया था जिसकी वैसे एड़ पॉलिसी एड़ अकाउंट हमारा सस्पेंड हो गया एड़ पॉलिसी तो हमने कोई वाइलेट नहीं की तो यह इसको नोट कर लें यू आरेल को यहां पे नंबर वन से लेकर आखर तक पूरी एड़ पॉलिसी को सुकून से बैट के पढ़ ल जाएंगी कि आपने क्या काम नहीं करने जिसकी एड़ पॉलिस एड़ एड़ अकाउंट सस्पेंड होता है तो यह तो ओगया नंबर एक कि जिसकी वैसे एड़ अकाउंट सब्सपेंड नोती है अवापने आपने पॉलिशिस पूरी पढ़ ली और आपने बोला मैं कोई आ सपनेट अकांट अब सब्सक्राइब कर रहे हैं इसका कोई लेना देन नहीं अभी आपको बताता हूं समझाता हूं अब आप आप्स चलाने शुरू किया अब टार्किट कर रहे थे युएस को आपने एक बनाई यूएस के लिए अब आप फॉरण आपने अगली campaign बना ली यूके के लिए फिर आपने अगली campaign बना ली यॉर्पेंड कंट्रीज के लिए भाई अभी आप नए-एफेस्बुक के उपर आपने काम शुरू किया है नए-एफेस्बुक के उपर आप है अगर वो वो अब अब शुरू कारा तो शुरू कारेंगे तो फेस बीज़ी के साथ आप अबके हैं आपके आपके होनं ऐस्य करने में हमेशा से कहता हूँ शुरू से पहले से से हमेशा एक चीज़ बताता हुआ रहा हूं कि डॉप शिपिंग अगर आप कर रहे हैं तो आपने एक कंट्री को टार्गेट करना है अगर आप यूएस के अंदर काम कर रहे हैं तो सिर्फ यूएस के अंदर काम करना है अबल्टीबल कंट्री में नहीं जाना आपको जब यूएस के अंदर अपना विस्नेच में बहां से अच्छा पैसा बाहर निकाल लेंगे उसके बाद आप अप आप जो मुल्टिपल कंट्री में जाने नहीं जाना फिर आप यॉरप के अंदर जाए फिर आप इंग्लेंड के अंदर जाए आप अभी यूएस में काम कर लें यहां से पैसा बना ले उसके बाद दूसरे कंट्री में जाईएगा तो यह सबसे बड़ी कलती है जो नए वैसियत नहीं होगी तो फेस्बुक आपको गौर करेगा आपके उपर जादा नज़र रखेगा कड़ी नज़र रखेगा तो आपकी यह चोटी मोटी चीज़ें जो आपको नहीं पता वह आप से हो जाती है आप जो पकड़ में आ जाते हैं और आपका अकांट्र स्पेंड करें दूसरी चीज नॉन ब्रेंडिट लेंडिंग पेजस इसकी वज़े से भी अकांट्र स्पेंड होता है अब आपने डॉप शिपिंग का स्टोर बना लिया अब वह आपने मचली बादार लगा है उस स्टोर ही अंदर मुझे स्टोर्स बेज़र होते हैं मैं देख तो अब मैं अगर अपने स्टोर ऐसा बनास 15 को अपर मैं कपड़े भी लगाए है में रघ्णी की चीजा में है न वह तो एम दीच बेखता है कि बंदा इतनाài छोटा इसकी कोई इसका कोई ब्रैन्ड की इसके चीजों नहीं इस फिर मार्केटिंग कर रहा है तो वो आगे सब्सक्राइब करेगा या यह कुछ चीज बेच के सही जो है अच्छी चीज नहीं भेज़ेगा गलत कौलिटी की चीज बेज़ेगा यह अपने प्राइमरी बिजनस क्या है आप मार्केट में किस चीज की वज़ा से जाने जाते हैं यह चीज पता होनी चाहिए ना अगर कोई आपके लेंडिंग पेज के उपर आ रहा है और वहां पर जुम्मा बजार लगावा है तो वो फिर ना तो आपसे बाये करें कंवर्जन रेट भ ठीक होगी बात तो उसका आपने ख्याल रखना है तीसरा पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट आपका एक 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 अकाउंट बैन हो गया अब आपने भाई की आईडी ली उसके उपर आपने नया बिजनस मैनियर बनाए के नए आइड अकाउंट बना लिए अब पिछल को पता है यार एक नए आईडी नया बंदा नए विजस में घुसा है आते साथ ही दस अदार रुपे के एड चलाना शुरू हो गया सब्स्पीश एक्टिविटी फिर फेस्बुक आप पर शक करेगी ठीक है तो आपने यह नहीं करना दूसरा आपकी जो आईडी है फेस्ब कर रहा है यहां पर सब्स्पीश एक्टिविटी आगे यहां पर एड़ अकाउंट बैन हो जाता है दूसरी एबनॉर्मल केंपें किरेशन इसकी वैसे भी एड़ अकाउंट सुस्पेंड हो जाता है आपको फेस्बुक ने एक ऑप्शन दिया है सीबी होगा कैंपेंड बज कैंपें बनाई उस पर पचास मेंद बना दिया एक keeping बना दिए और पचास यह आजए बनाएगा केंपेंड कर रहा होता है थैसा सब्सक्राइब नॉर्मल सी कैम्पेन बना दी यह भी सब्सक्राइब आजाएगा यहां भी आपका अकाउंट सस्पेंड होने के चांस है था कि एक जो तरीका एक नॉर्मल तरीका है उससे बिल्कुल हट कर कुछ ऐसा आप अपने एड़ अकाउंट के उपर कर रहे हैं तो यह सब्सक्राइब क्योंकि देखें फेस्बुक को आपने यह बताया है कि आप एक बिजनस्मेन है आपका एक ब्रैंड है आप एक चीज़ बेच रहे हैं अब एड़ अकाउंट के साथ जब आप इस तरीके सी एबनॉर्मल कैम्पेंड क्रेशन करते हैं तब भी आपका एड़ क्रेटिव आपने उठाया कुछ एड़िट किया हलका भुलका सा उसके उपर एड़ चला दिये वहां कोई इशू कॉपी राइट का नहीं है लेकिन फेस्बुक को तो पता है ना कि यारी एक पेस था जिसके उपर इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है क्रेटिव बीस पच सब्सक्राइब करेगा उसके बाद आप किसी ब्रैंड का नाम यूज कर रहे हैं या पिर आपकी एड़ कुरेटिव रेलेवन्टी नहीं है कुछ लोग होते हैं शोखे जो मतलब यह सोचते हैं कि यार हम कोई मतलब आला किसम की एड़ कॉपी लिखेंगे जो बहुत इंगे की राइटिंग जानता हूं मैंने इस तरीके से एड़ कौपी अपनी बनाई है कि बस तबाही लेकिन हुआ गया कि आपका एड़ किरेटिव जो था वह आपकी एड़ कोपी चारी एक क्रेटिव कहीं जा रहा है दोने एड़ इर एलिवन्ट हुए फेजबुक को हुआ शक् स्पेंट ठीक है उसके बाद आपने पंक्टुएशन सभी स्थमाल लेगी बैड ग्रैमर यह सारी चीज़ा आपको जो एड़ पॉलिसी के अंदर मिलेंगी उसको पढ़ें ठीक है तो यह सारी चीज़ें आपकी सस्पेंशन का बाइस बनती है इन चीज़ों ख्याल रखें यह कि जो पॉइंट्स मैंने यहां पर बताएं हैं यह सस्पीशस एक्टिविटी के अंदर आते हैं जो के 90 परसंट के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो एड़ अकॉंट बैन होते हो इसी वजह से हो रहे हो बाकी फेस्बुक का सिस्टम ऑटोमेटिड है कोई बंदा नहीं करना अगर मैं दिन के अंदर बहुत पैसा पैसा करेंट यूँजसस अंदर दो तीन जिसके अंदर में पॉलिशी एसी एड़ पॉलिशी वाइलेट की हैं कि जो बहुत ही मेजर वाइलेशन है लेकिन एड़ अकाउंट नहीं है हजारों उसके उपर लाइक से हजारों उसके उपर जो इंगेजमेंट्स आ रही है चल रहा है ठीक है कुछ ऐसी है कि जो आ चाहें गैट स्टाइट की ऑपर क्लिक करें फेस्बोक की सपोर्ट टीम से बात करें फेस्बूक की सपोर्ट टीम आपको हैसा नहीं होगा मुझे नहीं पता था कि एड पॉलिसी मैंने वाइलेट कर दी है इन फ्यूचर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो इस तरीके से आप इंसे सपोर्ट लेकर भी अपने एड अकाउंट को वापसी ले सकते हैं याद रखी है कि एड अगर आपने कोई मेजर एड पॉलिसी वाइलेट क के अंदर कि आपका एड अकाउंट आपको वापसी मिल जाएगा जब आप सपोर्ट टीम से बात करते हैं फेस्बुक की ठीक है तो यह चीज़ है इनका ख्याल लखें अगर आप डॉप शिपिंग कर रहे हैं तो इसकी वजह से आपका एड अकाउंट सुस्पेंड नहीं हो यह पता होना चाहिए जैसे दराज है अब दराज के उपर लाखो आइटम लगे हैं लेकिन दराज का एक आउटलूक बनावा है कि दराज के उपर बहुत सारे सेलर्स हैं वो आकर अपना समान बेशते हैं ठीक है एक आउटलूक है न दराज का ऐसे ही आपकी भी एक करें लेकिन ऑपके लेंडिंग पेज के उपर आकर इस चीज़ का पता लगना चाहिए कि आप स्पेशलाइजड किस चीज में ह dual कि यहाइट तो आप नि यह पताना है कि मैं इस चीज में स्पेशलाइजड हूँ साथ मैं यह भी आइटम बेच रहाँ तो इन चीज-चीज- इसको वाइलेट ना करें और अपने आपको सब्स्पीशेस एक्टिविटी से दूर रखें